दोस्तों, इस प्रकार का पीवीसी बोर्ड में एक तगड़ा और बेहतरीन emergency light आप बनाना चाहते हैं, वो भी कम खर्चा में, और रात भर आप चार्ज रखिएगा तो भी इसका बैटरी खराब जल्दी नहीं होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, हम आपको एक एक पॉइंट इस वीडियो में बताए हुए। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इसमें एक तगड़ा emergency light हम बनाने वाले हैं, जो अपने घर पे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें एक ऑन ऑफ करने के लिए आपको switch लगाना होगा। तो switch इसी के साथ इलेक्ट्रॉनिक शॉप से आप आसानी से ले लेंगे। तो सबसे पहले इसको इस पे कस दीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा कुछ इस प्रकार इसको कस देना है, दोनों में नट बोल्ट लगा। उसके बाद चार वोल्ट का आपको इस प्रकार का LED बल्ब चाहिए, जो मार्केट में बहुत आसानी से ये मिल जाता है। लेकिन इसको यहाँ पर आप फेविक्विक से साट लीजिए या जो भी साधन हो आपको इसको साटने के लिए उससे साट लेना है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, तो इसको हम फेविक्विक से अच्छी तरह यहाँ पे चिपका दिए। उसके बाद इस सोक को आप रखिएगा, थोड़ा सा इसको ऊपर कर दीजिएगा ताकि यहाँ पे दो तार हम सोल्डिंग करके इसके अंदर से ले जाने वाले हैं। अब इसमें दो तार को माइनस और प्लस को सोल्डिंग कर दीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा तो माइनस लिखा हुआ और यहाँ पे प्लस लिखा हुआ। तो आप लाल और ब्लैक तार ले लीजिए, कोई भी कलर का ले लीजिए और माइनस प्लस को सही से सोल्डिंग कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा तो हम दो कलर की दो तार ले लिए हुए हैं और इसको अंदर से आप बाहर निकाल लीजिएगा ताकि इस पे तार सोल्डिंग करना आसान रहेगा। तो हम जो पीला वाला तार है उसको प्लस की तार पे सोल्डिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा तो प्लस लिखा हुआ है तो प्लस पे इसको सोल्डिंग कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिएगा तो कुछ इस प्रकार का हम तार यहाँ पे सोल्डिंग कर दिए, माइनस के जगह पर ब्लू वाला तार और प्लस की जगह पर पीला वाला तार को सोल्डिंग करके इसके अंदर होते हुए यहाँ पे निकाल दिए। अब इसका कनेक्शन दोस्तों लगभग तैयार हो गया, लेकिन इसमें आपको एक और कनेक्शन करना होगा। ये ज्वाइंट वाला तार है, इस तार को हम छील देंगे और छीलने के बाद इस जो माइनस वाला तार है ये बड़ा ही रहने देंगे और जो प्लस वाला तार है ना, प्लस वाला तार को हम इसको कट कर देंगे, इतना बड़ा कट कर देंगे। यहाँ पे देखिएगा कट कर दिए। उसके बाद आपको वन ओम का रेजिस्टेंस ले लेना है। अब इस रेजिस्टेंस को थोड़ा इस तरह मोड़ दीजिएगा। मोड़ देने के बाद जो switch लगाए हुए हैं ऑन ऑफ करने के लिए, उसके एक टर्मिनल पर इसको कस दीजिएगा। इस रेजिस्टेंस को switch की एक टर्मिनल पर कस दिए। उसके बाद इस रेजिस्टेंस को थोड़ा बड़ा टांग निकला हुआ है तो इसको हम कट कर देंगे। कट करने के बाद जो हम एक तार काट कर छोट किए हैं प्लस वाला तार को, उसको इसी पर सोल्डिंग कर दीजिएगा। यहाँ पे इस रेजिस्टेंस की कोर पे सोल्डिंग कर देना है। तो देखिएगा कुछ इस प्रकार यहाँ पे सोल्डिंग कर दिए और इसमें से जो कट करके हम इस तार को इतना बड़ा बचाए हुए हैं, इसको छिलिएगा और इसको कसिएगा कहाँ पे, तो switch की एक टर्मिनल पर देख सकते हैं ये खाली है, इसी तरह बचा हुआ है, तो इस टर्मिनल पे कस दीजिएगा। कुछ इस प्रकार हम इसका कनेक्शन कर दिए। जो पीला वाला तार है रेजिस्टेंस से होते हुए switch की एक टर्मिनल पे गया और एक टर्मिनल पर वायर जोड़कर हम इसको बाहर निकाल दिए और जो माइनस वाला तार है उसको हम उसी तरह बड़ा ही रहने दिए। अब इसका काम लगभग ओके हो गया। अब इसमें दूसरा कनेक्शन हमको नहीं करना है, जो भी कनेक्शन करना है बैक वाला पैनल में कनेक्शन करना है। दोस्तों सबसे पहले आपको कोई सा एक बैटरी ले लीजिएगा, चाहे तो आप इस तरह का लिथियम बैटरी ले सकते हैं, आई सी आर अठारह छः सौ पचास बैटरी ले सकते हैं बारह सौ एम एच में, चाहे तो आप दो हज़ार एम एच में ले सकते हैं, उससे अधिक एम एच में भी आप बैटरी ले सकते हैं। लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि इसमें आसानी से ये समा जाए, किसी तरह भी ये आसानी से इसमें अट जाए। अगर बड़ा लीजिएगा तो ये इसमें नहीं अटेगा तो दिक्कत हो जाएगा। तो इतना आपको ध्यान रखते हुए जितना बड़ा एम एच का बैटरी लीजिएगा उतना ही ज़्यादा बैकअप देगा। अगर छोटा-छोटा जैसे बारह सौ एम एच में आप बैटरी लेना चाहते हैं तो इसके जगह पर आप एक की जगह पे दो लगा सकते हैं, तो बारह दूनी चौबीस सौ एम एच की बैटरी हो जाएगी। और इसको पैरेलल में कनेक्ट करके जोड़ दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले आपको माइनस और प्लस के लिए दो तार जोड़ना होगा इस बैटरी में। इसके जगह पर आप मोबाइल का बैटरी भी ले सकते हैं। इस तरह का बैटरी आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे देखिएगा तो प्लस लिखा हुआ है और यहाँ पे माइनस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस का सोल्डिंग करेंगे और बैक साइड में माइनस का सोल्डिंग करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा तो हम प्लस और माइनस की तार सोल्डिंग कर लिए। पीछे की तरफ देख सकते हैं ब्लू कलर का तार सोल्डिंग कर दिए और इस तरफ कुछ गुलाबी कलर का तार है, इसको रेड के लिए हम ले लिए जो प्लस का तार होगा। तो बैटरी पर कुछ इस प्रकार का तार आप सोल्डिंग कर लीजिए। उसके बाद एक चार्जिंग करने के लिए आपको चार्जिंग मॉड्यूल ले लीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा तो आप टीपी चालीस छप्पन ले सकते हैं या देख सकते हैं जीरो उनचालीस बासठ ए है, उसको आप ले सकते हैं। कोई भी चार्जिंग मॉड्यूल जैसे चार वोल्ट बैटरी चार्ज करता होगा, मार्केट में अवेलेबल है, बहुत आसानी से ये मिल जाती है। तो इसमें कनेक्शन कैसे करना है, तो कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे देखिएगा तो बी माइनस लिखा हुआ और बी प्लस लिखा हुआ है। तो बैटरी की माइनस की तार यहाँ पे और बैटरी की प्लस की तार यहाँ पे जोड़ना है। और आउटपुट के लिए यहाँ यहाँ देख सकते हैं आउट माइनस और आउट प्लस लिखा हुआ है, तो ये दोनों पर से आउटपुट का तार लेना है। तो सबसे पहले चलिए हम बैटरी का तार इस पे जोड़ लेते हैं। बैटरी का कनेक्शन कर दिए, बी माइनस पे माइनस वाला तार को सोल्डिंग कर दिए और बी प्लस पे प्लस वाला तार को हम सोल्डिंग कर दिए। अब इसमें आउटपुट के लिए सोल्डिंग करना है, तो आउटपुट के लिए सोल्डिंग कहाँ पे करेंगे, तो यहाँ पे देखिएगा जो पहले हम इस switch और एलईडी को यहाँ पे लगाए हुए हैं, तो यहाँ से दो तार हम निकाले हुए हैं।
तो दो तार को जब निकाले हुए हैं तो दो तार को हम इसी जगह पे सोल्डिंग करेंगे। आउट माइनस जो लिखा हुआ है यहाँ पे देखिएगा, आउट माइनस लिखा हुआ है, इसका जो है हरा वाला कलर है, हरा वाला कलर तार को हम आउट माइनस पे सोल्डिंग करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हम आउट माइनस का जो तार है यहाँ पे हम सोल्डिंग करेंगे। आउट माइनस का जहाँ पे पॉइंट है जो डायरेक्ट हम एलईडी से जोड़ कर लाए हुए हैं, यहाँ पे हम सोल्डिंग करेंगे। और जो आउट प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है, आउट प्लस का तार हम कहाँ पे सोल्डिंग करेंगे, जो switch वाला तार को हम लाए हैं पीला वाला, उसको आउट प्लस वाला पे हम सोल्डिंग कर दिए। इस तरह हम इसका कनेक्शन ओके कर दिए। अब इसको जो भी करना है इसमें लगाकर सेट करना है। तो सेट करने के लिए सबसे पहले ये जो मॉड्यूल किट है जो चार्जिंग करने के लिए, इसको सेट करेंगे। इसमें अगर फुल चार्ज नहीं रहेगा तो लाल शो करेगा और फुल चार्ज हो जाएगा तो ब्लू कलर का इसमें बत्ती जलने लगेगा। तो इसको सेट कहीं एक जगह पर हम कर देंगे। तो चलिए इसी जगह पे हम इसको सेट कर देंगे और बैटरी को यहाँ पे हम सेट कर देते हैं। ध्यान से देखिए, कुछ इस तरह कनेक्शन कीजिएगा जो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे हम इस तरह इसको सेट कर देते हैं। तो इस डीबी में आप किसी तरह थोड़ा सा होल कर दीजिएगा, देख सकते हैं इस तरह। और इस जो मॉड्यूल किट है इसको इस जगह पर सेट कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार हम इसको यहाँ पे सेट कर देंगे और इसको चिपका देंगे यहीं पे। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, हम इसको अच्छी तरह यहाँ पे चिपका दिए और बैटरी को चिपका दिए। अब इसका काम बिल्कुल ओके हो गया, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अब इसको हम इस तरह कस देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये emergency light बनकर तैयार हो गया। तो इसका प्रकाश आप देख सकते हैं। अब चलिए इसका हम लाइट को बंद करके आपको प्रकाश दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा लाइट को हम लगभग बंद कर दिए हुए। अभी यहाँ पे आप प्रकाश इसका देख सकते हैं कि कितना बेहतरीन ही इसका प्रकाश है। दोस्तों इसको चार्ज करने के लिए यहाँ पे जो हम चार्जिंग मॉड्यूल लगाए हुए हैं, या तो हम मोबाइल की चार्जर होता है वही लगेगा और इस पिन में हम इसको लगाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं रेड कलर में ये ग्लो कर रहा है। जब ये फुल चार्ज हो जाएगा ना तो हरा कलर में ये जलने लगेगा। इसमें नट बोल्ट लगाकर आप कस लीजिएगा तो ये और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर लाइट को और हम प्रॉपर लाइट को बंद कर देंगे तो और ज़्यादा ही ये रेड में जलेगा, जिससे और ज़्यादा प्रकाश ये देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड जल रहा है और बैटरी जब फुल चार्ज हो जाएगा तो ब्लू कलर में जलने लगेगा। तो इस तरह अपने घर पे बहुत आसानी से इस तरह का emergency light आप बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।